दोस्तों, Qatar के बाद अब मालदीव से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि मालदीव की सरकार ने भारत के 12 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि इन छोटे देशों को भारत से क्या दिक्कत है, क्यों ये भारतीय लोगों को Arrest कर रहे हैं, इसके अलावा भारत इन देशों के साथ क्या करने वाला है। स्वागत है आपका वीएस मोटिवेशन के एक और वीडियो में। मैं हूँ विकास। दोस्तों, सबसे पहले 26 अक्टूबर को खबर आती है कि Qatar ने भारतीय ऑफिसर को फांसी की सजा सुनाई है और इसे लेकर बातचीत चल ही रही थी कि तभी ये खबर सामने आई कि मालदीव में भी 12 भारतीयों को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि ये 12 भारतीय लोग पेशे से मछुआरा हैं जो कि मछली पकड़ते हैं। हालांकि Qatar और मालदीव दोनों का सिचुएशन अलग है। एक और नेवी के ऑफिसर हैं जो कि indian navy में 20 साल तक काम कर चुके हैं, वहीं दूसरी ओर ये 12 मछुआरे हैं। लेकिन यहाँ पर हम भारतीय लोगों की बात कर रहे हैं, ये सारे लोग भारतीय हैं। इन दोनों देशों ने भारतीय लोगों को टारगेट किया है। ये 12 मछुआरे 1 अक्टूबर 2023 को थुथुकोड़ी जिले से मछली पकड़ने के लिए निकलते हैं। फिर 23 अक्टूबर को इन्हें मालदीव सरकार हिरासत में ले लेती है। जब तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन को इस बात का पता चला तो उन्होंने एस जयशंकर को पत्र लिखा। उन्होंने कहा कि इन भारतीय मछुआरों को जल्द से जल्द भारत लाया जाए, क्योंकि ये एक रजिस्टर फिशिंग बोट के साथ गए थे, ये कोई घुसपैठिए नहीं है, ये बिल्कुल लीगल तरीके से मछली पकड़ने गए थे। यहाँ आप एक बात समझ सकते हैं कि अगर भारत सरकार इन मछुआरों को वापस लाना चाहती है तो इसके लिए भारत के विदेश मंत्रालय को मालदीव के सरकार से बात करनी होगी। और जब से मालदीव में नई सरकार आई है तब से चाइना और मालदीव सरकार के बीच काफी एक्टिविटी देखने को मिली है। मालदीव सरकार इस बात को बिल्कुल भूल चुकी है कि आज से कुछ साल पहले भारत ने मालदीव की मदद की थी और भारतीय कंपनियों ने मालदीव के कई प्रोजेक्ट्स को लेकर डील की थी। जाहिर सी बात है कि मालदीव भारत के सपोर्ट को भूल चुका है, तभी वो चीन के साथ डील कर रहा है। आज से कुछ साल पहले मालदीव चीन के बीआरआई प्रोजेक्ट का हिस्सा बन चुका है। चीन अपने बीआरआई प्रोजेक्ट के जरिए मालदीव में बड़े पैमाने पर पोर्ट, एयरपोर्ट और ब्रिज बनाएगा। मालदीव की सरकार ने जिन भारतीय मछुआरों को गिरफ्तार किया है उनकी कोई गलती नहीं है, क्योंकि मालदीव की तरफ से कोई जानकारी नहीं मिली है कि इन मछुआरों को क्यों Arrest किया गया है। इसके अलावा Qatar की सरकार ने भी इसका कोई सबूत नहीं दिया कि भारतीय नेवी ऑफिसर उनके यहाँ पर जासूसी कर रहे थे, उसका क्या सबूत है। आपने देखा होगा कि कुछ महीने पहले कनाडा की सरकार ने भी यही किया था, उन्होंने भी भारत पर आरोप लगाया था, लेकिन उनके पास सबूत नहीं था। इन सभी एक्टिविटी को देखते हुए एक बड़ा सवाल सामने आता है कि ये देश बिना किसी गलती के भारतीयों को Arrest कर रहे हैं, यहाँ तक कि फांसी की सजा भी सुना देते हैं, जबकि उनके पास कोई ठोस सबूत है भी नहीं। और इन्हें लगता है कि भारत कुछ एक्शन नहीं लेगा। ये देश भूल चुके हैं कि जब रूस यूक्रेन वॉर चल रहा था तो भारत सरकार ने यूक्रेन में फंसे सभी भारतीयों को वापस बुला लिया था। ऐसे में बिना किसी गलती के भारतीयों को सजा देना, वो भी Qatar और मालदीव जैसे छोटे देशों के लिए, ये हमारे भारत के लिए सही नहीं है। तो कल को नेपाल, भूटान, पाकिस्तान या और भी कोई भी देश हमारे भारतीय लोगों को गिरफ्तार कर लेंगे और बिना किसी गलती के उन्हें मौत की सजा सुना देंगे, ये नहीं चलेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर देखा जाए तो भारत को इन देशों के खिलाफ एक बड़ा एक्शन लेते हुए इन्हें ये बताना होगा कि बिना किसी सबूत के भारतीयों पर गलत आरोप लगाने पर भारत क्या कर सकता है। तो दोस्तों, ये थी Qatar और मालदीव में फंसे लोगों की पूरी जानकारी। आपको क्या लगता है गाइस, भारत सरकार को क्या करना चाहिए? क्या सरकार को बड़ा एक्शन लेना चाहिए या फिर ये मुद्दा यहीं पर दब जाएगा? क्योंकि Qatar देश के पास कोई सबूत नहीं है और उन्होंने हमारे जवानों को फांसी की सजा सुना दी। ठीक उसी तरह मालदीव सरकार के पास भी कोई सबूत नहीं है कि इन मछुआरों की गलती क्या है और उन्होंने इसे Arrest कर लिया। तो इस टॉपिक को लेकर आपका क्या कहना है, आपको क्या लगता है सरकार को क्या करना चाहिए? आप अपने राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। एंड I hope कि गाइस आपको ये सारी चीजें समझ आई होगी कि आखिर हो क्या रहा है। Now thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।